खबर रीवा से है, जहां कांग्रेस नेता कमलेश्वर पटेल ने रीवा राजनिवास सर्किट हाउस में प्रेस वार्ता कर कुछ मुद्दों पर चर्चा की। उन्होंने बताया कि उमरिया के बांधवगढ़ में रीवा से सिरमौर विधायक दिव्यराज सिंह धरने पर बैठे हैं। वहां कई साल पुराना मंदिर है जो कि आस्था का विषय है। उनका कहना है कि प्रशासन कोई भी व्यवस्था नहीं कर रहा है। सरकार बीजेपी की है और प्रशासन भी बीजेपी का है, उसके बाद भी बीजेपी विधायक को ही धरने पर बैठना पड़ रहा है। यह दुर्भाग्यपूर्ण है। जहां एक ओर भारतीय जनता पार्टी के नेता धर्म के नाम पर प्रवचन देते थकते नहीं हैं, वहीं दूसरी तरफ धार्मिक आस्था का प्रतीक जो कि 500 वर्ष पुराना है, जहां हर साल जन्माष्टमी के दिन मंदिर खुलता है। बारिश न होने से किसान दयनीय स्थिति में है, रोपा सूख गई है। सरकार से आग्रह है कि सरकार को सभी तरह की वसूली में रोक लगा देनी चाहिए। आइए सुनाते हैं कमलेश्वर पटेल को उन्होंने प्रेस वार्ता के दौरान क्या कहा।
हमने तो एक महीना पहले माननीय मुख्यमंत्री जी को बिंद में जो सूखा का संकट है, बिंद ही नहीं बल्कि बुंदेलखंड के भी कुछ ज़िले हैं, आपका मध्य प्रदेश का डिंडोरी ज़िला भी है, आपका शहडोल है, सीधी, सिंगरौली, रीवा, सतना, उमरिया, कई ज़िले हैं जो बारिश नहीं होने की वजह से वहाँ के किसान, मजदूर सारे लोग परेशान हैं। पानी पीने का संकट जा रहा है, अघोषित बिजली कटौती चल रही है, ट्रांसफार्मर जले हुए बदलने का नाम नहीं ले रहे हैं, सरकार की तरफ से वसूली अभियान चल रहा है, नोटिस जारी किया जाता है, लोक अदालत के नोटिस जारी करते हैं और पूरी तरह से वसूली अभियान पे रोक लगानी चाहिए सरकार को, राहत कार्य शुरू करना चाहिए। जो सूखा प्रभावित ज़िले हैं जहां अल्प वर्षा हुई है, वर्षा हुई नहीं, पानी पीने का संकट है, वहां ये सारी व्यवस्थाएं बनानी चाहिए। जो भी आवश्यक सरकार की तरफ से सूखा में प्रावधान है वो सारी कार्रवाई करना चाहिए। हमने जिला प्रशासन सीधी में कलेक्टर को भी मिलकर इस बात के लिए चर्चा की थी, निवेदन किया था, पर सरकार की तरफ से अभी तक ना ही कोई सर्वे कराए गए हैं और ना ही सरकार की तरफ से किसी भी प्रकार की किसानों को, मजदूरों को लेके कोई चिंता है। ऐसे स्थिति में आंदोलन के लिए आम जनता, कांग्रेस पार्टी के लोग बाध्य हो रहे हैं। 24 तारीख को हमने बहरी तहसील में सूखा घोषित करने के लिए और साथ-साथ बिजली के संकट को लेके, पानी के संकट को लेके, अन्य जो मूलभूत सुविधाएं हैं, इन सब बातों को लेके कांग्रेस पार्टी आंदोलन करने जा रही है और ये अभी शुरुआत है। अगर सरकार नहीं चेतेगी, जिला प्रशासन नहीं चेतेगा, तो फिर आने वाले समय में आंदोलन ये रूप रूप ही धारण कर सकता है। समय रहते सरकार को जो आ, सरकार की कमियां हैं उसको दुरुस्त करना चाहिए। और ये जिस तरह से सरकार का रवैया है जनप्रतिनिधियों को लेके। सबसे पहली बात तो हमारी जो संवैधानिक संस्थाएं हैं, विधानसभा है, लोकसभा है, उसकी कार्रवाइयाँ बिल्कुल नगण्य हो गई हैं और जिसकी वजह से चुने हुए जनप्रतिनिधि, सांसद, विधायक अपनी बात जो सदन में कहते हैं और उसके माध्यम से सरकार के ऊपर जो दबाव बनता है, प्रशासन के ऊपर दबाव बनता है, वो दबाव जब शून्यता की ओर हो जाएगा तो मजबूरी में चाहे वो सत्ता पक्ष के विधायक हो चाहे विपक्ष के विधायक हो, उनको आवाज़ दवा सरकार के तरफ सुनाने के लिए, आवाज़ उठाने के लिए धरना प्रदर्शन के अलावा कोई माध्यम नहीं बचता है। पर दुर्भाग्य है, मध्य प्रदेश में अधिकारी कर्मचारी भी परेशान हैं, उनके ऊपर भी तांडव चल रहा है, लूट खसोट चल रही है सरकार की तरफ से, ठेके दे दिए जाते हैं और ऐसे भ्रष्ट अधिकारी कर्मचारियों की बोली लगा के पोस्टिंग की जाती है। आम जनता के हित के लिए कोई भी प्रयास मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से नहीं हो रहा है। पूरी।